मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के लिए सांसद महोदय पहुंचते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री के गार्ड न कि सिर्फ मुख्यमंत्री से उनसे उनको मिलने नहीं देते, बल्कि उनको धक्का देके बाहर कर देते हैं। और उसके बाद सांसद महोदय जो बता रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा, और किस सांसद के साथ यह हादसा हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम रजत है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि यह घटना जो है वो आरा का है। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मंगल पांडे के साथ आरा पहुंचे हुए थे। उन्होंने सरकार की योजनाओं से वहां के लोगों को रूबरू कराया। इसके अलावा वहां पे जो मेडिकल कॉलेज बन के तैयार हो रहा है उसका भी अवलोकन किया और वहां पे तमाम लोगों को भी बुलाया गया था, जिसमें आरा के कई विधायक और आरा के सांसद को भी इनविटेशन दिया गया था। और इसी वजह से आरा के सांसद सुदामा प्रसाद भी वहां पे पहुंचे हुए थे। सुदामा प्रसाद वहां पे पहुंचे और उन्होंने सोचा कि वो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से जाके मिलें, उन्हें अपनी समस्याओं से अवगत कराएं, अपने क्षेत्र के बारे में बताएं और क्षेत्र में कौन-कौन सी समस्या है उसको भी समझाएं। लेकिन वो नीतीश कुमार से मिलते इससे पहले ही जो उनके बॉडीगार्ड थे वो उन्होंने धक्का देके सुदामा प्रसाद को बाहर का रास्ता दिखा दिया। उन्होंने दोबारा कोशिश किया, लेकिन दोबारा भी उनके साथ यही हुआ। एक बार उन्होंने और कोशिश की, मतलब तिबारा भी कोशिश किया और तिबारा भी उनके गार्ड जो है मुख्यमंत्री के, वो सुदामा प्रसाद को मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिए। और ये बात स्वयं सुदामा प्रसाद बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि भाई हमारा ही नहीं, ये उन तमाम लोगों का अपमान हुआ है जिन्होंने मुझे वोट देके सांसद बनाया है। आपने पहले मुझे इनविटेशन भेजा और इनविटेशन भेजा तो मैं यहाँ पे उपस्थित हुआ। मैंने सोचा कि मैं अपने क्षेत्र की समस्या से आपको अवगत कराऊंगा और बताऊंगा कि हमारे क्षेत्र में और क्या चीजें जो है वो आपको देनी चाहिए, लेकिन आप नहीं मिल पाए हमसे। वजह आपके गार्ड हैं जो आपसे हमको मिलने ही नहीं दिए। जब भी हम प्रयास कर रहे थे आपसे मिलने की, तब तब वो धक्का दे के हमें बाहर कर देते थे, धकेल देते थे, ठेल के बाहर कर देते थे और मैं आपसे मिल नहीं पाया। उन्होंने ये भी कहा कि जब वो लोग मंचासीन थे तो हमने देखा कि उनकी नजर हमारे तरफ एक दो बार आई भी है। उन्होंने कहा कि विजय सिन्हा जो उप मुख्यमंत्री हैं वो भी वहां पे मौजूद थे, उनसे भी हमारा प्रणामा पाती हुआ और वो भी मुस्कुराए, लेकिन उसके बाद जब हम मिलने का प्रयास कर रहे थे तो गार्ड हमें मुख्यमंत्री जी से मिलने तक नहीं दे रहे थे। उन्होंने ये भी कहा कि कोई एमएलए, कोई MP मुख्यमंत्री जी से मिल नहीं पा रहा, ये कितनी दुख की बात है। आम लोग, आम गरीब लोग अगर मुख्यमंत्री से मिलना चाहे तो वो कैसे मिल पाएंगे, क्योंकि उनके गार्ड तो उन तक उन्हें पहुंचने ही नहीं देंगे। हालांकि मैं इस क्षेत्र का MP हूं, यानी सांसद हूं, और उसके बाद भी मैं तमाम कोशिश करता रहा, लेकिन मुख्यमंत्री के जो गार्ड हैं वो उनके पास तक हमको फटकने नहीं दिए। मैं आपको ये भी बता दूं कि सुदामा प्रसाद जो है वो इस बार आरा से सांसद बने हैं, वो भी आर के सिंह को हरा के पांच लाख से अधिक वोट उन्हें इस बार प्राप्त हुए हैं और उसके बाद वो वहां से जीत के सदन भी पहुंचे हुए हैं। मैं आपको ये भी बता देता हूं कि आर के सिंह जो बीजेपी के काफी कद्दावर नेता माने जाते हैं, उनको हराना बड़ा मुश्किल था, लेकिन उनको हरा के और सदन में पहुंचना ये एक बड़ी बात है। लेकिन उस MP को भी मुख्यमंत्री से मिलने से रोक दिया जाता है, जो MP बहुत ही शानदार प्रदर्शन लोकसभा के चुनाव में कर चुका है और जिनके बारे में ये कहा जा रहा था कि यही एकमात्र ऐसे नेता थे जो आर के सिंह को आरा से हरा सकते थे। लेकिन फिलहाल अगर बात किया जाए तो खुद ये स्वयं सुदामा प्रसाद बता रहे हैं कि मेरे तमाम प्रयासों के बाद भी हमें मुख्यमंत्री से मिलने नहीं दिया गया और जो हमारी बातें थी वो अधूरी रह गई, या फिर यूं कहें कि शुरू ही नहीं हुई, जिसमें मैं आरा की जनता की बात करने वाला था और आरा में कौन-कौन सी कमियां हैं जिसे सरकार दुरुस्त करती कर सकती है उसके बारे में बताने वाला था। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके, इस बातचीत को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।